लागू करने पर विचार किया जाएगा होने जा रहा है उसके लिए हम लोग यहां एकत्रूए हैं जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम है कि 2017 के पहले संचारी रोग जो हुआ करते थे खास करके जो हमारे तराई छेत थे जैसे इसमें गोरखपूर का जो बेल्ट था महाँ पर जेई, एएएस, मलेरिया, फाइलेरिय देंगू इनकी संख्या में अत्यधिक हुआ करते थे खास करके गर हम जेई, एएएस की बात करें तो इनकी संख्या तीन अंकों के ऊपर होती थी और इवेन यहां तक की मरने वालों की संख्या भी तीन अंकों तक होती थी 2017 में जब मानी मुखमंती जी ने पदभार ग्राण किया तो चुकि इस समस्या से वो बहुत अच्छी तरह से रूबरू थे उन्होंने साथख प्रयास किया और उस पहल का नतीज़ा यह हुआ कि जो हमारी मरीजों की संख्या तीन अंकों और चार अंकों में होती थी और जो यह इसके केवल आठ मरीज रिपोर्टेड हैं और जिसमें मित्व किसी की नहीं हुई है मलेरिया, पाइलेरिया, डेंगू, चिकेन गुनिया इन सब के कोई भी मरीज हमारे पास नहीं है यह सरकार का एक समयकित प्रयास होता है जिसमें विभिन्न विभाग जैसे कुल 12 जैसे हमारा नगर विघास विघाद, ग्रामिर विघास विघाद, हमारा सिक्षा विभाग, बन विभाग, उद्यान विभाग, और पसपालन विभाग, सुचना विभाग, सभी लोग मिल करके काम करते हैं, सब लोग करते हैं तो इसमें प्रमुक काम जो हमारा किया जाता ह कि एक तो गामीर जनता को साप सपाई और सवस्थता का संदेज दिया जाता है उनको इससे हम लोग रूबरू कराते हैं कि सवस्थता से ही हम सवस्थता को प्राप्त कर सकते हैं